अगर आप गांव में रहने वाले हैं और आप सोच रहे हैं कि गांव में रहकर हम क्या business करें, तो आज के वीडियो में मैं आपको तेरह ऐसे business ideas लेके आई हूं जिनको आप गांव में रह के शुरू कर सकते हैं और इतना सरकारी नौकरी से भी ज़्यादा उस उस business में कमाई कर सकते हैं। क्योंकि गांव के लोगों की हमेशा यही सोच रहती है कि शहर जाके कोई business करे। नहीं, आप गांव में भी रह के अच्छा business कर सकते हैं, kam paiso mein business शुरू कर सकते हैं और उसमें अच्छी खासी कमाई कर सकते हैं। तो क्या है वो तेरह business idea, जानने के लिए वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा बिना स्किप किए। अगर आप स्किप करके देखेंगे तो क्या पता कौन सा business idea छूट जाए। तो शुरू करते हैं। पहला है मोबाइल शॉप। अगर आप गांव में मोबाइल शॉप का business करते हैं तो ये भी अच्छा खासा चलने वाला business है। क्यों? क्योंकि मोबाइल जो है वो हर इंसान की ज़रूरत है, इंसान की ज़रूरत है। और ये ज़रूरी नहीं है कि शहर वालों को ही मोबाइल चाहिए, गांव वाले भी ही मोबाइल रखते हैं, तो उनको उस चीज़ के लिए शहर जाना पड़ता है। तो अगर आप इसका business गांव में करते हैं तो अच्छा पैसा कमा सकते हैं। दूसरा जो business idea है वो कॉस्मेटिक की दुकान। महिलाओं आजकल आपको पता होगा कि सुंदरता सुंदर दिखने के लिए अलग अलग तरह के कॉस्मेटिक्स के ब्रांड यूज़ करती है। आज के टाइम में ब्यूटी पार्लर भी बहुत ज़्यादा प्रचलित business हो रहा है। तो इसी में अगर आप कॉस्मेटिक का सामान का business गांव में शुरू करते हैं तो ये भी एक फ़ायदेमंद देने वाला business है, क्योंकि इसके लिए महिलाओं को शहर जाना पड़ता है, शहर ना जाके वो गांव से ही खरीद ले। तीसरा business idea है वो है कोचिंग क्लासेस का। कोचिंग क्लासेस का business शहर और गांव दोनों में ही काफ़ी अच्छे से चल सकता है और कोचिंग क्लास आप ऑफलाइन और ऑनलाइन दोनों तरीके से कर सक करवा सकते हैं। अगर आपकी जिस किसी सब्जेक्ट में अच्छी कमांड है तो आप उसका ही कोचिंग क्लास कर सक कोचिंग क्लास खोल सकते हैं और दोनों ऑफलाइन और ऑनलाइन दोनों ही तरीके से इस business को खूब चला सकते हैं। इस business में किसी भी प्रकार का कोई इन्वेस्टमेंट नहीं है, केवल आपकी स्टडी ही डिपेंड करती है। चौथा जो business idea है वो है गोलगप्पे का business. गोलगप्पे जो हर इंसान को खाने में बहुत पसंद आते हैं, है उसका business अगर आप गांव में करते हैं, गांव में रेहड़ी लगाते हैं, जैसे बस स्टैंड के पास में या स्कूल के पास में या तो वहाँ आपका business बहुत अच्छा चल सकता है। बस बात ये होती है कि इस business में कि स्वाद कितना है। अगर आपके गोलगप्पों में बहुत ज़्यादा स्वाद है तो ये business बहुत खूब ज़्यादा चलेगा। नेक्स्ट business idea है खाद बीज और कीटनाशक दवाइयों का business. गांव के लोग जो खेती करते हैं उनको इन सब चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है।
ज़रूरत पड़ती है। इन खाद के लिए, बीज के लिए गांव के लोगों को बार बार आज शहर जाना पड़ता है, तो इससे उनको काफ़ी असुविधाएं होती है। अगर आप इसी का business गांव में कर लेते हैं तो उनको शहर नहीं जाना पड़ेगा बार बार, और वो आपसे ही बीज, खाद और जो उनके लिए कीटनाशक दवाइयाँ हैं वो आपसे ही खरीद लेंगे, जिससे कि उनकी उनको खेती करने में भी आसान होगी और किसी भी आपका business भी काफ़ी अच्छी तरीके से चलेगा। नेक्स्ट business idea है ऑटो रिक्शा या ई रिक्शा। ऑटो रिक्शा का अगर आप business करते हैं गाँव, हाँ इसमें थोड़ा इन्वेस्टमेंट लगता है, लेकिन अगर आप ये business करते हैं तो इस business में भी काफ़ी अच्छा खासा पैसा है। गांव गांव से शहर जाने के लिए लोगों को बसों का इंतजार करना पड़ता है, आप ऑटो रिक्शों के थ्रू भी जा सकते हैं। साइबर कैफ़े का business भी गांव में अगर शुरू किया जाए तो का क्योंकि क्योंकि ये लोगों को, स्टूडेंट्स को क्या होता है कि फॉर्म भरने के लिए शहर जाना पड़ता है, तो अगर वही फॉर्म आप अपने साइबर कैफ़े में स्टूडेंट्स के लिए भरने लग जाएं तो काफ़ी अच्छा रहता है। साइबर कैफ़े में साथ में आप प्रिंटिंग का, आधार कार्ड का, फ़ोटोकॉपी का, ये सारे भी काम अगर आप साइड में शुरू करते हैं तो ये business एक अच्छा business साबित होता है। और साइबर कैफ़े के business में ज़्यादा इन्वेस्टमेंट भी नहीं लगता है और अच्छा खासा पैसा कमा के देने वाला ये business है। क्यों? क्योंकि गांव में स्टूडेंट गैदरिंग तो होती है, अगर आप वो चीज़ वो शहर में ना जाके गांव में ही करने लग जाए तो इससे आपका भी business आपको खूब फ़ायदा देने वाला होता है। नेक्स्ट है पंचर की दुकान। व्हीकल्स आज के टाइम में सबके पास होते हैं, जिस अगर सबके पास अगर गाड़ी हो, स्कूटर, मोटरसाइकिल होती है तो वो वो जायज़ की बात है कि वो कभी ना कभी पंचर होती है। तो पंचर उनको फिर गांव से शहर घसीटना उनको गांव से शहर घसीटना पड़ता है। उससे अच्छा है कि आप उनको वो सुविधा गांव में ही दे दे, ताकि आपका भी business अच्छी तरीके से चले और उनको भी शहर बार बार ना जाना पड़े। नेक्स्ट, कपड़े की दुकान। कपड़े का business बहुत अच्छा business है और आवश्यकता वाला business है। अगर आप ये business करते हैं, कपड़ों की दुकान का business आप खोलते हैं, तो ये भी इसको ऑनलाइन और ऑफलाइन कर सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि एक बार में आप खूब सारा माल ला के ही कप business शुरू करें। आप कम पैसों में भी इस business को शुरू वो कर सकते हैं। कपड़े का पूरे business में मैंने अपने channel पे वीडियो बना रखा है, उस पर आपको जाके देख लीजिए। नेक्स्ट business idea है आटा चक्की का business. आटा चक्की एक लोगों को आटा पिसाने के लिए शहर जाना पड़ता है। अगर आप वही आटा चक्की का business एक गांव में छोटी सी दुकान खोल के शुरू करते हैं तो ये भी एक अच्छा business साबित होता है। लोगों को शहर नहीं जाना पड़ेगा और शहर से एक रुपये या दो रुपये कम में आप आटे चक्की का business शुरू कर सकते हैं, जिससे कि लोगों को वो काफ़ी फ़ायदा का फ़ायदा हो और इस business में भी ज़्यादा कोई इन्वेस्टमेंट नहीं लगता है। नेक्स्ट है bijali ki. dukaan का business. हर गांव में कई घरों में हर चीज़ें, कई बार कभी किसी के घर में कोई चीज़ ख़राब हो जाती है, कभी कुछ ख़राब हो जाता है तो उनको शहर से आदमी बुलाना पड़ता है और कई कोई पार्ट्स नहीं मिलते बिजली के, तो वो उनके लिए उस चीज़ के लिए भी उनको शहर जाना पड़ता है। तो अगर आप गांव में bijali ki. dukaan का business भी करते हैं तो ये भी अच्छा business है, कम इन्वेस्टमेंट वाला business है और अच्छा खासा प्रॉफिट देने वाला business है। तो वीडियो कैसा लगा आ, कमेंट कीजिएगा। channel ko subscribe नहीं किया है तो subscribe कर दीजिए।